तो आज के दिन की शुरुआत होती है ड्राइंग करते हुए। आज का टॉपिक है हमारा how to be an sketch artist. तो ड्राइंग करते वक्त मेरे दिमाग में एक ख्याल आया मेरी एट क्लास का। उस क्लास में नाइन्टी से भी ज़्यादा स्टूडेंट थे और उनकी hobby थी ड्राइंग। पर मैं आपको गारंटी के साथ कह सकता हूँ, आज उनकी hobby नहीं है ड्राइंग। टाइम नहीं मिला because of Instagram, shorts, YouTube, हाँ एजुकेशन भी। वो अपनी hobby को फॉलो नहीं कर पाए। हम किसी को ड्राइंग सिखा सकते हैं, हम किसी को उसकी hobby बता सकते हैं कि तुम्हारी hobby क्या है, उनको फॉलो करो। जब हम अपनी ड्राइंग ही नहीं, जब हम अपनी hobby को टाइम देते हैं तो उस टाइम हम डीप फोकस में जाते हैं और उसको थॉटलेस प्रोसेस कहते हैं। और उस थॉटलेस प्रोसेस से हमें क्या मिलती है? हैप्पीनेस। हमें मिलती है एक हैप्पीनेस। मैं रोज़ हैप्पी फील करता हूँ क्योंकि मैं अपनी hobby को फॉलो करता हूँ। लॉकडाउन में मैंने अपनी hobby पे काम किया तो आज वो मेरी hobby भी है और मेरा पैशन भी। पर इस सोशल मीडिया की वजह से जो बहुत से लोग हैं वो अपने इनर आर्टिस्ट को मार डाला है उसने because of the social media. एक सोशल मीडिया एक अच्छा प्लेटफॉर्म है अगर उसे अच्छे से यूज़ किया तो। जब मैं बिगिनर था तो मन से ही मैं कुछ ड्रॉ करता था, प्रैक्टिस करता था। आज मैं ऐसे ड्राइंग निकाल पाता हूँ बिकॉज ऑफ द प्रैक्टिस. तो अगर हैप्पीनेस चाहिए तो hobby को फॉलो करना पड़ेगा। तो फॉर योर हैप्पीनेस मैं आपको सिखाऊंगा ड्राइंग, वो भी कुछ यूनिक स्टाइल में। तो ड्राइंग स्टार्ट करने से पहले हमें टूल्स के बारे में पता होना बहुत ज़रूरी है। सो, ये है फर्स्ट ब्लेंडिंग स्टम्प जो ब्लेंडिंग के लिए यूज़ होता है। ब्रश भी हम ब्लेंडिंग के लिए यूज़ करते हैं। और ये है पेंसिल्स। पेंसिल्स का तो आपको पता ही होगा, H B, two B, four B, six B, eight B. H B सबसे लाइट होती है और जो टेन बी रहती है वो सबसे ज़्यादा डार्क पेंसिल होती है। और ये है इरेजर फॉर डिटेलिंग, ये डिटेलिंग पर्पस के लिए ज़्यादा यूज़ होता है। सो, मेरे ख्याल से इतनी इन्फॉर्मेशन काफ़ी है ड्राइंग स्टार्ट करने के लिए। तो टूल्स के बाद आती है बारी शेडिंग की। अगर आपको टूल्स पता है पर आपको शेडिंग ही नहीं आती तो क्या फ़ायदा, नहीं क्या। तो शेडिंग करने के लिए सबसे पहले हमें लाइट और डार्क का फंडा समझना बहुत ज़रूरी है। तो जिधर मैं खड़ा हूँ उधर राइट साइड से सनरेज आ रही है, तो जो मेरा राइट का पार्ट है वो पूरा लाइट से भर गया है और जो लेफ़्ट का साइड है मेरा चेहरे का वो पूरा डार्क है। तो उधर हम एट बी पेंसिल या टेन बी पेंसिल का इस्तेमाल कर सकते हैं। सो हमने ये तो जान लिया कि शेडिंग क्या होती है, पर शेडिंग कैसे करते हैं वो हम अगले वीडियो में देखेंगे। सो अगर आपको शेडिंग के बारे में और कुछ जानना है तो आप लेफ्ट वाले वीडियो को चेकआउट कर सकते हैं। So if you like this video then hit the like button and do subscribe to my channel. Thank you so much for watching.